नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। मां दुर्गा के चौथे स्वरूप मां कूष्मांडा की पूजा विधि हम आपको एक दिन पहले बता रहे हैं ताकि आपको पूजा में कोई गलती ना हो, कोई चूक ना हो। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे कि माँ कूष्मांडा का क्या है स्वरूप और माँ दुर्गा के इस स्वरूप माँ कूष्मांडा की क्या है पूजा विधि। हम आपको ये भी बताएंगे कि माँ कूष्मांडा का क्या है खास बीज मंत्र। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताने की कोशिश करेंगे कि अगर आपके ज़िंदगी में बुध ग्रह से संबंधित कोई समस्या है तो उसका भी समाधान आपको माँ कूष्मांडा की पूजा से मिलेगा। इसके साथ साथ अगर आपके ज़िंदगी में कोई फाइनेंशियल इशू है या बिजनेस नहीं चल रहा है तो माँ कूष्मांडा की पूजा करके निश्चित रूप से आप इन समस्याओं का भी समाधान कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको एक एक चीज़ खोल करके बताएंगे ताकि पूजा में आपसे कोई चूक ना हो। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि माँ कूष्मांडा माँ दुर्गा के इस स्वरूप का क्या है खास बात। देखिए, कूष्मांडा देवी की आठ भुजाएं हैं जिनमें कमंडल, धनुष बाण, कमल पुष्प, शंख, चक्र, गदा, अमृत कलश और सभी सिद्धियों को देने वाली जपमाला भी इनके हाथ में है। इनका वाहन सिंह है और इनकी भक्ति से आयु, यश और आरोग्य की वृद्धि होती है। माँ को बलियों में कुम्हड़े की बलि सबसे ज़्यादा प्रिय है, इसलिए इन्हें कूष्मांडा देवी भी कहा जाता है। हम आपको बताएंगे कि माँ कूष्मांडा का क्या है विशेष मंत्र, लेकिन उसके पहले हम आपको बताते हैं कि माँ कूष्मांडा के दिन आप क्या खास उपाय करके अपने फाइनेंशियल इशू या आपका बिजनेस नहीं चल रहा है तो आप इन समस्याओं से कैसे निजात पा सकते हैं। तो क्या करना है आपको, पान के पत्ते के ऊपर दो हरी इलायची रखें और देवी कूष्मांडा को अर्पित करें। इससे आपकी आर्थिक समस्याएं दूर हो जाएगी। इसके साथ साथ नवरात्र में एक नारियल को चुनरी में लपेटकर बिजनेस के जगह पर रख दें, धन हानि की संभावना कम हो जाएगी और व्यापार में आपको लाभ भी होगा। अब हम आपको बताते हैं कि माँ कूष्मांडा का क्या है खास बीज मंत्र। देखिए, माँ कूष्मांडा की जो पूजा की शुरुआत की जाती है वो कूष्मांडा देवी की स्तुति से की जाती है। यह स्तुति है, या देवी सर्वभूतेषु माँ कूष्मांडा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसका मतलब ये हुआ, हे माँ सर्वत्र विराजमान और कूष्मांडा के रूप में प्रसिद्ध अम्बे, आपको मेरा बार बार प्रणाम है। हे माँ, मुझे सब पापों से मुक्ति प्रदान करें। इसके साथ साथ जो माँ का बीज मंत्र है, एंग ह्रीं देव्य नमः, एंग ह्रीं देव्य नमः। इसका दूसरा बीज मंत्र भी है ओम देवी कुष्मांडाय नमः, ओम देवी कुष्मांडाय नमः। इसके साथ साथ इसका एक महामंत्र भी है, मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं कुष्मांडा दुर्गाय नमः। तो आपको सबसे पहले देवी की पूजा की शुरुआत करनी है देवी स्तुति से। इसके साथ साथ इसके बाद बीज मंत्र का कम से कम आपको एक से आठ बार जप करना है और इसके बाद इसका जो महामंत्र है इसका भी कम से कम आपको एक से आठ बार जप करना है, तब जा कर के माँ की पूजा का आपको पूरा पूरा फल मिलेगा। हम आपको बताएंगे कि माँ कूष्मांडा की क्या है पूजा विधि, लेकिन उसके पहले हम जानते हैं कि अगर आपकी ज़िंदगी में दुर्गति और दरिद्रता का नाश करना चाहते हैं, आपकी ज़िंदगी बहुत दुर्गति है, दरिद्रता है, उसका आप नाश करना चाहते हैं, तो इसके लिए क्या खास उपाय आप इस दिन कर सकते हैं, नवरात्र में कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको एक मंत्र की जाप करना है। मंत्र है ओम दुंग दुर्गाय नमः, ओम दुंग दुर्गाय नमः। इस मंत्र का आप यथाशक्ति जप करें। और जप विधि क्या है, रुद्राक्ष की माला से आपको जप करना है। देवी के सामने घी का एक दीपक जलाएं और देवी से दुर्गति और दरिद्रता दूर करने की प्रार्थना करें। इससे निश्चित रूप से आपकी जिंदगी में जो दुर्गति है, जो दरिद्रता है, उसका नाश हो जाएगा। हम आप चर्चा करते हैं कि माँ कूष्मांडा की क्या है खास पूजा विधि। देखिए, सबसे पहले कलश और उसमें उपस्थित देवी देवता की पूजा करें। पूजा की विधि शुरू करने से पहले उसके पूर्व हाथ में फूल लेकर देवी को प्रणाम करें। इसके बाद व्रत पूजन का संकल्प लें। इसके बाद बताए गए मंत्र का जप करें और हरे कपड़े पहनकर ही माँ कूष्मांडा का पूजा करें। मैंने जो आपको इसके पहले मंत्र बताई है, इस मंत्र का आपको जप करना है। अब हम आपको बताते हैं कि माँ कूष्मांडा को क्या भोग आपको लगाना है। देखिए, कूष्मांडा का अर्थ है कुम्हरा। तो माँ को बलियों के रूप में कुम्हरे की बलि सबसे ज़्यादा प्रिय है, इसलिए इन्हें कूष्मांडा देवी भी कहा जाता है। तो पूजा के दौरान आपको माँ को हरी इलायची, सौंफ और कुम्हरा अर्पित करना चाहिए, इससे आपकी पूजा संपूर्ण होगी। इसके साथ साथ हम आपको बताते हैं कि माँ कूष्मांडा का क्या है विशेष प्रसाद। देखिए, माँ कूष्मांडा को मालपुए का भोग लगाएं। इसके बाद प्रसाद को किसी ब्राह्मण को दान कर दें और खुद भी खाएं। इससे बुद्धि का विकास होने के साथ साथ निर्णय क्षमता भी अच्छी हो जाती है। तो माँ कूष्मांडा को मालपुए का भोग लगाना अति आवश्यक है, ये माँ को बहुत प्रिय है।
अब हम आपको बताते हैं कि देवी कुष्मांडा की पूजा करने से क्या आपको फल मिलता है, क्या लाभ मिलता है। लेकिन उसके पहले हम आपको इस नवरात्र में इस दिन एक खास उपाय बताते हैं जिससे आप अपने वाणी में शक्ति और एक खास व्यक्तित्व अपने अंदर पैदा कर सकते हैं। तो कैसे आप अपनी वाणी में शक्ति और एक अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी पैदा कर सकते हैं, इसके लिए इस दिन आपको क्या खास उपाय करना है। तो इसके लिए हरे वस्त्र पहनकर हरे फल देवी को अर्पित करें तथा पांच मुखी माला के रुद्राक्ष भी देवी को अर्पित करना है। इसके बाद सबसे पहले देवी के मंत्र ओम देवी कुष्मांडाय नमः, इसका 108 बार आपको जप करना है। इसके बाद बुध के मंत्र ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः, इस मंत्र का भी आपको कम से कम 108 बार जप करना है। इसके बाद रुद्राक्ष की माला आप धारण कर लें, लेकिन ध्यान रहे रात में सोने से पहले माला उतार कर रख दे, फिर अगले दिन आप इस माला को धारण कर सकते हैं, अन्यथा माला की जो शक्ति है वो खत्म हो जाएगी। अब हम आपको बताते हैं कि देवी कुष्मांडा की पूजा करने से क्या खास लाभ आपको मिलता है। देखिए, माँ कुष्मांडा की उपासना से भक्तों के समस्त रोग शोक मिट जाते हैं। इनकी भक्ति से आयु, यश, बल और आरोग्य की वृद्धि होती है। माँ कुष्मांडा की उपासना मनुष्य को आधियों व्याधियों से सर्वथा मुक्त विमुक्त विमुक्त करके उसे सुख, समृद्धि और उन्नति की ओर ले जाने वाली है। इसके साथ साथ माँ कुष्मांडा की पूजा करने से साधक का अनाहत चक्र जागृत हो जाता है। त्वचा, स्मरण शक्ति, वाणी दोष से भी छुटकारा मिल जाता है अगर आप माँ कुष्मांडा की पूजा करते हैं। इसके साथ साथ आर्थिक और व्यवसाय की समस्या से भी आपको मुक्ति मिल जाती है अगर आप माँ कुष्मांडा की पूजा सही तरीके से कर लेते हैं तो। इसके साथ साथ अगर आपको कोई कन्फ्यूजन होता है या आप एक दुविधा की स्थिति में होते हैं तो इन कन्फ्यूजन से भी आपको छुटकारा मिल जाता है। अगर आप निर्णय नहीं ले पाते हैं तो इन चीज़ों से भी आपको छुटकारा मिल जाता है। माँ कुष्मांडा का संबंध बुध ग्रह से होता है, इसलिए बुध ग्रह से संबंधित सारी समस्याओं से आपको मुक्ति मिल जाती है अगर आप माँ कुष्मांडा की पूजा करते हैं तो। अब हम आपको बताते हैं कि माँ कुष्मांडा के इस खास अवसर पर कैसे आप अपने बुध ग्रह को मजबूत कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, माँ कुष्मांडा को उतनी हरी इलायची अर्पित करें जितनी आपकी उम्र है। जैसे कि अगर आपकी उम्र है 35 साल तो आपको 35 हरी इलायची माँ कुष्मांडा को अर्पित करना है। हर इलायची अर्पित करने के साथ साथ आपको बोलना है ओम बुम बुधाय नमः। जैसे आपने पहला हरी इलायची अर्पित किया तो बोलना है ओम बुम बुधाय, फिर दूसरे हरी इलायची के साथ भी आपको ओम बुम बुधाय इस मंत्र को कहते जाएं।
सारी इलायचियों को चढ़ाने के बाद इसको एकत्रित करके हरे कपड़े में बांध कर रख लें और इन्हें अपने पास अगली Navratri तक सुरक्षित रखें। इससे आपका बुध ग्रह मजबूत होगा और बुध ग्रह से संबंधित कोई भी समस्या अगर आपके ज़िंदगी में है तो उसका खात्मा हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी अपनी ज़िंदगी में माँ कूष्मांडा की पूजा करके जो भी समस्या उनकी ज़िंदगी में है उनका भी खात्मा कर सके। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।